Hello friends, welcome to centre study. Maulana Azad national Urdu university में बीएड मैथमेटिक्स की सेलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट आ गई है। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपका सिलेक्शन के बाद आपको एडमिशन लेने के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा, यानी कि ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए आपको क्या करना पड़ेगा और कौन-कौन स्टूडेंट का किस-किस जगह नाम आया इस वीडियो में, उसकी भी हम बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बता दूं, एक चीज़ बता दूं, अगर आपको हमसे ऑनलाइन काउंसलिंग करवानी है घर बैठे तो आप हमसे व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर या इंस्टाग्राम पर हमसे बात कर सकते हैं। मात्र कुछ ही रुपीज़ में हम आपकी ऑनलाइन घर बैठे काउंसलिंग कर देंगे, जिससे आपको कहीं बाहर साइबर कैफे से या कहीं से काउंसलिंग कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि किन-किन स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। सबसे पहले ये है first list of provisionally selected candidate for admission into bachelor of education, यानी कि बीएड मैथमेटिक्स रेगुलर मोड 2023-24। तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर मेंशन है, for ticket, name, gender, rank, category जो आपने सेलेक्ट की होगी और अलॉटेड कैटेगरी। उसके बाद अलॉटेड कैंपस आपको कौन सा मिला है ये भी आपको इसमें नजर आ रहा है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको इसमें धीरे-धीरे ये स्क्रॉल कर देता हूं, आप अपना नाम और अपना अलॉटेड कैंपस जाकर देख सकते हैं इस वीडियो में, और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जहां से आप देख सकते हैं, इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों एक चीज और बताता चलूं मैं कि अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कोई भी चीज। और सेकंड काउंसलिंग के लिए, सेकंड वेटिंग लिस्ट के लिए जो सेकंड लिस्ट आएगी उसकी अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं कि जैसे ही आपके पास जैसे ही सेकंड लिस्ट आए आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। और फिर से मैं एक बार बताता चलूं कि ऑनलाइन काउंसलिंग करवाने के लिए आप हमसे टेलीग्राम, व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम पर बात कर सकते हैं, जहां पर हम आपकी ऑनलाइन काउंसलिंग कर देंगे। घर बैठे आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी दोस्तों। तो ये सारे सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं जिनका नाम आ गया है, 84 स्टूडेंट हैं जिनकी रैंक के हिसाब से और सीरियल नंबर टोटल 84 स्टूडेंट को कॉल किया गया है और रैंक भी यहाँ पर मेंशन है अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग और कौन-कौन सा उनका सेंटर मिला है ये भी मेंशन है। अब क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको करने हैं, यानी कि ऑनलाइन काउंसलिंग आपकी किस तरीके से होगी, इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है दोस्तों, आपको Procedure for conduct of online counselling of BEd mathematics में सबसे पहला पॉइंट है the candidate will have to upload the following certificate from 19 जुलाई 2023 से, यानी कि 10 19 जुलाई 2023 से 10 बजे से आपकी विंडो स्टार्ट हो जाएगी और आपकी जो विंडो चलेगी वो 24 जुलाई 2023 तक चलेगी शाम के 5 बजे तक। और आपको करना क्या होगा, ये जो आपको लिंक है इस लिंक के थ्रू दोस्तों आपको लॉगिन करना होगा अपनी आईडी को और वहां पर ऑनलाइन काउंसलिंग को कंप्लीट करना होगा। यहां पर एक नोट, सबसे पहले मैं नोट बता दूं कि स्टार जो लिखा हुआ है वो आपको मैंडेटरी अपलोड करना होगा। सबसे पहला पॉइंट है कि proof of Urdu as a language subject medium at tenth, twelfth, graduation और इक्विवेलेंट फ्रॉम मदरसा बोर्ड, यानी कि आपको टेंथ में, टेंथ का, ट्वेल्थ का, ग्रेजुएशन का या कोई भी इक्विवेलेंट मदरसा बोर्ड है उसमें आपने उर्दू पढ़ी है, उसका प्रूफ आपको वहां पर अपलोड करना मैंडेटरी है, ये जरूरी है दोस्तों। दूसरा पॉइंट है कि मार्कशीट ऑफ टेंथ या एसएससी या इक्विवेलेंट बोर्ड एग्जामिनेशन, दसवीं की क्लास की मार्कशीट भी आपको वहां पर अपलोड करनी जरूरी है, ये भी मैंडेटरी है। Marksheet of twelfth board examination, अगर आपके पास ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट है तो आप वहां पर अपलोड कर दें। Marksheet of qualifying examination graduation, अगर आपकी ग्रेजुएशन की मार्कशीट आ गई है या सारी ग्रेजुएशन की मार्कशीट है आपके पास तो फिर आप अपलोड कर देंगे। ट्रांसफर सर्टिफिकेट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट दोनों में जो भी आपके पास है वो दोनों में आप अपलोड कर देंगे। अगर नहीं है तो उसके बारे में भी हम आपको आगे बताएंगे। ये वाला और ये वाला आपको मैंडेटरी है, ये दोनों पॉइंट इसमें लिखा गया है। क्या लिखा गया है दोस्तों कि अगर आपका नाम किस में आया है, एससी कैटेगरी से आया है या एसटी कैटेगरी से आया है, ओबीसी से आया है, ईडब्ल्यूएस से आया है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो प्रेस्क्राइब फॉर्मेट है वो वैलिड कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको वहां पे अपलोड करना होगा। वैलिड होना चाहिए, कोई पुराना नहीं चलेगा। अगर आपका नाम स्पेशल कैटेगरी में आया, जैसे कश्मीरी माइग्रेंट में, पीडब्ल्यूडी में, चिल्ड्रन आर्म फोर्सेस में, स्पोर्ट में, एनसीसी में या एनएसएस में, तो वो सर्टिफिकेट भी दोस्तों आपको अपलोड करना होगा। बोनाफाइड सर्टिफिकेट या करेक्टर सर्टिफिकेट जो जहां से आपने लास्ट टाइम पढ़ा है वहां से आपको बन जाता है, वो भी आपको अपलोड करना होगा, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है। सेकेंड पॉइंट आपका लिखा गया है, सेकेंड पॉइंट आपका है कि while uploading the certificate selected candidate are required update mobile number, यानी कि जब आप अपलोड करेंगे अपने डॉक्यूमेंट तो आपको आपका जो फोन नंबर है और ईमेल जो है वो दोनों अपडेटेड वाले देने हैं। ऐसा ना हो कि अन्य आपका जो आप फोन नंबर जो हो कोई ऐसा दे दो जो चल ना रहा हो या ईमेल ऐसी दे दो जो चल नहीं रही हो, तो आप अपडेटेड फोन नंबर और अपडेटेड ईमेल आईडी को अपलोड करेंगे। नंबर तीन पॉइंट पर है कि जो आपका ऑनलाइन जो वेरिफिकेशन होगा वो 25 जुलाई को हो जाएगा। तो फिर उसके बाद चौथा पॉइंट है, in case of non mandatory certificate time would be given submission till 30 सितंबर 2023। इसका मतलब है दोस्तों कि अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट ऐसा नहीं है या ऐसा सर्टिफिकेट नहीं है जो अभी मैंडेटरी नहीं है, तो उस केस में आपको 30 सितंबर तक रिलैक्सेशन दिया जाएगा। 30 सितंबर से पहले पहले आपको वो अपलोड करना होगा, इसीलिए आपको पहले से ये सारी चीजें बनाकर रख लेनी होगी। नंबर 5 पॉइंट है, if your certificate are in order and the verification team approve your provisional admission then will you receive SMS और email to proceed fee payment. यानी कि अगर आपका ऑनलाइन काउंसलिंग के बाद आपका जो आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे वो आपका वेरिफिकेशन हो जाता है, तो प्रोविजनल एडमिशन के लिए आपको एसएमएस या ईमेल के थ्रू आपको नोटिफिकेशन आएगा और आपको फिर फी पेमेंट करने के लिए कहेगा। फी पेमेंट कैसे करनी है, आपको फिर से लॉगिन करना होगा और 27 जुलाई से पहले पहले आपको फी पेमेंट दोस्तों वहां कर देनी होगी। नंबर 7 पॉइंट पर यह है कि अगर आपका, अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट मिसिंग है या डॉक्यूमेंट आपने गलत डाल दिया है तो फिर आपको एक मेल आएगा, उस मेल के बाद आपको दोबारा से अपलोड कर देना होगा। अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करने में दिक्कत आ रही है, 8वें पॉइंट में लिखा हुआ है, तो फिर आपको ये वाली मेल आईडी जो है इस मेल पर वहां पर अपलोड कर देना होंगे। बाकी 9 पॉइंट यह है कि आप, अ, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं, जो कि इंस्टाग्राम आपका मानू का जो इंस्टाग्राम है, और इंस्टाग्राम का लिंक आपको हम वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, और ये जो वाला जो लिंक है आपका ईमेल का जो लिंक है इसको भी हम वीडियो में डाल देंगे। एक पॉइंट आपको नोट दिया हुआ है कि एनसीसी, एनएसएस, ईसीए और स्पोर्ट कोटा या चिल्ड्रन विडोज अंडर वार्डन या आर्म फोर्सेस के जो स्टूडेंट है वो सेकंड फेज में उनकी लिस्ट आएगी, अभी उनका नाम नहीं आया है तो सेकंड फेज तक वो वेट करें। तो ये थी आपकी ऑनलाइन काउंसलिंग का पूरा प्रोसीजर। अगर आपको फिर भी डाउट आता है दोस्तों तो फिर आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन काउंसलिंग घर बैठे करानी है तो आप हमसे टेलीग्राम, व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम पर बात कर सकते हैं। वीडियो में लगातार बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।